हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज मैं बना रही हूँ palak pakode ki sabji। हमने यहाँ पर तीन चम्मच बेसन भर करके ऐड कर देना है। आप देख सकते हैं तीन चम्मच बेसन मैंने ऐड कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून नमक। अब हम सभी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स करेंगे। कुछ इस प्रकार, हमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है, ऐसे ही मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने मिक्स किया है। अब हम अदरक और लहसुन को आपस में बारीक कूट लेंगे। आप देख सकते हैं इतना बारीक कूटना है आपको। अब हम चलते हैं पकौड़े फ्राई करने के लिए। तो तेल गरम हो गए हैं, तब हम इसमें पकौड़े को फ्राई करेंगे। आप देख सकते हैं मैं छोटे-छोटे से यहाँ पे शेप दे रही हूँ, उसी तरह से आपको भी दे देना है। ज़्यादा बड़े-बड़ा शेप में हमें नहीं पकौड़े तलना है। जब इस तरह से पालक की सब्ज़ी बनाते हैं तो बहुत ही टेस्टी बनती है दोस्तों। आप देख सकते हैं। अब हम इसको उलट पुलट करके अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा और अंदर से पूरी तरह से कुक हो जाएगा तब हम इसको बाहर निकालेंगे। हमारे घर पे अक्सर जिद करते रहते हैं इस तरह से सब्ज़ी बनाने के लिए, तो आप भी इस तरह से बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनती है सब्ज़ी। आप देख सकते हैं ये फ्राई हो चुका है। फिर हम इसको अब बाहर निकाल लेंगे। अब हम इसी तेल में सब्ज़ी बनाएंगे। हमने यहाँ पे डाला है दो तेज पत्ता और दो लाल मिर्च और दो से तीन दालचीनी और हाफ टी स्पून जीरा। जब ये अच्छे से आपस में चिटक जाएंगे फिर हम इसमें ऐड कर दिए हैं प्याज, और प्याज जब हल्का भुन जाएगा, इसका कलर जब चेंज हो जाएगा, फिर हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर बारीक कटा हुआ। अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अब हम आपस में इसको अच्छे से कुछ सेकंड के लिए भूनेंगे। अब हम इस यहाँ पे डाल दे रहे हैं वन टीस्पून नमक। टमाटर अच्छे से गल जाएगा नमक से, इसलिए हम यहाँ पे ऐड किए हैं वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और वन टीस्पून धनिया जीरा का पाउडर और हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर और यहाँ पे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। अब हम इसको अच्छे से भूनेंगे।
यहाँ पे गैस की फ्लेम हमें स्लो रखनी है और स्लो फ्लेम पे हमें अच्छी तरीके से इसको भून लेना है। आप देख सकते हैं मसाले जो हैं हमारे अच्छी तरीके से भून चुके हैं। तो अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। हमें ये सब्ज़ी ठीक बनानी है, इसलिए हमें ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, इतना काफ़ी है। आप देख सकते हैं अब हम इसमें अच्छा सा उबाल आ चुका है तो हम इसमें सभी पकौड़ों को ऐड कर देंगे। ये पकौड़े डालते ही ना दोस्तों ग्रेवी जो है ना एकदम थिक हो जाता है। तो आप थोड़ा सा पानी इस तरह डालें। आप देख सकते हैं डालते ही ये कैसा हो चुका है। ये पानी एब्जॉर्ब कर लेता है इसलिए थिक हो जाता है। तो आप भी जब भी बनाएं थोड़ा सा पानी इस तरह डालें। अब आप देख सकते हैं सब्ज़ी जो है हमारी अच्छी तरीके से पक चुकी है। तो अब हम इसको एक बाउल में निकालेंगे गर्मा गर्म सर्व करने के लिए। देखिए कितना प्यारा बनकर तैयार हुआ है, देखने में ही इतना अच्छा लग रहा है, तो खाने में कितना स्वादिष्ट लगेगा। दोस्तों आज हमारे घर पे चावल और पराठे और पालक की पकौड़े की सब्ज़ी और सलाद बना है। आपको हमारी ये रेसिपी कैसे लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।